दोस्तों गुड मॉर्निंग। आप लोगों ने एक वर्ड सुना है, प्राण प्रतिष्ठा। आपने सुना होगा कि पंडित लोग जो होते हैं वो मूर्तियों में प्राण प्रतिष्ठा करते हैं। इसका मतलब क्या होता है? जो मुझे समझ में आया कि एक बेजानदार चीज़ में वो अपने प्राण डाल देते हैं। जो पंडित होता है वो ये कहते हैं कि मैंने इस बेजानदार चीज़ में या मूर्ति के अंदर प्राण प्रतिष्ठा कर दी है, यानी इसमें प्राण है, ऐसा मानिए ये जानदार चीज़ है। और फिर लोग उसकी पूजा करने लगते हैं। और आज जितने भी मंदिर हैं या जितनी भी मूर्तियां हैं उसमें हर इंसान ये सोचता है कि इसमें परमात्मा स्वयं बैठा है और उनकी पूजा करता है। मुझे ऐसा लगता है कि जो मेरे दिल की आवाज़ है कि अगर हम लोग हम लोगों ने अपने ड्रीम्स में जब हमारी अपलाइन ने हमारे ड्रीम निकाले तो उन्होंने उसमें इतनी जान डाल दी थी उन ड्रीम्स के अंदर, तो एक तरह से उन्होंने हमारी हमारे ड्रीम्स के अंदर प्राण प्रतिष्ठा की थी और हमने ये मान लिया था कि ये ड्रीम पूरे होने वाले हैं। हमने अपने प्राण फूंक दिए थे उन ड्रीम्स में और जब भी हम काम करते थे तो हमें वो मोटिवेट करते थे कि ये ड्रीम्स हैं जो सब कुछ है हमारे लिए। तो मैं आपसे इतना ही कहूँगा कि अगर आपको आपके ड्रीम शेक हो रहे हैं, पता नहीं है अचीव होंगे या नहीं होंगे, भरोसा नहीं है आपके अपलाइन पर या वगैरह वगैरह, तो मैं चाहूँगा कि आज से आप है ना अपने ड्रीम्स में प्राण प्रतिष्ठा कर दो, अपने प्राण झोंक दीजिए उसमें, अपने प्राण डाल दीजिए कि यही है वो मेरे ड्रीम्स, यस, जो मुझे पूरा करने हैं और पूरा होके रहेंगे। तो अगर आपने प्राण डाल दिए अपने ड्रीम्स में, अपनी अपलाइंस में, अपनी फीलिंग्स में, अपने इमोशंस में, अगर आपने प्राण फूंक दिए कि चाहे मेरे प्राण निकल जाएं लेकिन मैं करके रहूँगा, तो वो हो जाएगा, बहुत ईजी हो जाएगा। तो आज से सब लोग अपने ड्रीम्स में प्राण डाल दीजिए, फूंक दीजिए और मानिए कि मेरे प्राण अटके हुए हैं इसमें, अगर ये नहीं हुए तो मेरे प्राण निकल जाएंगे। तो प्राण प्रतिष्ठा मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गई होगी। तो कर डालिए काम को। All the best, go crown.